So yes, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है IOCL की तरफ से, यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई हैं। यहां पर अगर हम पोस्ट की बात करें तो Trainee की पोस्ट पर ये वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें Diploma, Degree व iti के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने का कोई फीस नहीं लगेगा आपका। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एग्जाम डेट क्या होगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसीज निकाली गई है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से निकाली गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसीज़ हैं ट्रेड टेक्नीशियन और यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप Trainee की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। अब बात कर लेते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसीज निकाली गई हैं ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए, इसमें अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग जोन के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। जो आपका Trainee का पीरियड होगा वो ट्वेल्व मंथ का आपका ट्रेनिंग होगा इसमें। और टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं अलग-अलग जोन में, जैसे यहाँ पर टोटल तीस वैकेंसी है, कर्नाटका जोन में टोटल तीस वैकेंसी है, केरला में भी तीस वैकेंसी है। इसी प्रकार से ट्रेड अप्रेंटिसशिप में लगभग सभी ट्रेड के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि trade apprenticeship fitter, trade apprenticeship electrician, इसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, मैकेनिस्ट, तो लगभग सभी ट्रेड के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। यहाँ पर जो ट्रेड अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है उसमें iti के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए भी वैकेंसीज निकाली गई हैं। टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप मैकेनिकल, यानी कि अगर आपके पास थ्री ईयर का Diploma है मैकेनिकल में तो आप इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर इलेक्ट्रिकल में, इंस्ट्रूमेंटेशन में, सिविल में, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, केवल इलेक्ट्रॉनिक्स में, इनमें से किसी भी ब्रांच में अगर आपके पास Diploma है तो आप इसमें Trainee की पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए भी वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप की बात करें तो लगभग काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, अलग-अलग जोन में अलग-अलग वैकेंसीज निकाली गई हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें टोटल वैकेंसी की तो यहाँ पर आप देख, देख सकते हैं टोटल चार सौ नब्बे वैकेंसीज निकाली गई हैं। अब बात करते हैं इसमें स्टाइपेंड का कि इसमें कितना स्टाइपेंड मिलेगा। तो यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिस, टेक्नीशियन और ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए स्टाइपेंड अलग-अलग होता है। तो अप्रेंटिसशिप एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन के अकॉर्डिंग जो भी आपको इसमें स्टाइपेंड देखने को मिलेगा वो लगभग आपका बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्टाइपेंड देखने को मिलेगा। बा-, अगर बात करें एज क्राइटेरिया का तो मिनिमम एज इसमें अट्ठारह साल और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर आपका एज होना चाहिए। और रूल के अकॉर्डिंग एज में रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। बात करें अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस का तो यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा इसमें एक ऑनलाइन टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। जो भी कैंडिडेट इसमें से शॉर्टलिस्ट होंगे उनका और ऑनलाइन टेस्ट होगा। जो ऑनलाइन टेस्ट होगा उसमें आपके एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से वो चार ऑप्शन होंगे आपके पास, उसमें से एक करेक्ट होगा।
ठीक है, तो इस आप जब एमसीक्यू को क्लियर करेंगे इसके बाद इसमें आपका एक मेडिकल होगा, फाइनली इसके बाद इसमें ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसका सिलेबस के बारे में। तो देखिए ट्रेड अप्रेंटिसशिप या फिर आपका टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए जो आपका सिलेबस होने वाला है वो टेक्निकल से आपके क्वेश्चन आएंगे, जिस भी ब्रांच से आप अप्लाई करेंगे। इसके बाद generic aptitude including quantitative aptitude question होंगे, रीजनिंग एबिलिटीज़ के क्वेश्चन होंगे, बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज स्किल के भी क्वेश्चन होंगे। ये टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर अगर बात करें ट्रेड अप्रेंटिसशिप यानी कि जो ग्रेजुएट वालों के लिए है, इसमें generic aptitude including quantitative aptitude के क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग एबिलिटीज़ के होंगे और बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज स्किल के क्वेश्चंस होंगे। यानी कि ट्रेड और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए सेम सेम सिलेबस है, बस आप जिस ब्रांच से अप्लाई करेंगे वो अलग अलग क्वेश्चन उसमें होंगे। अब बात करें इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिसशिप अगर आप iti के हैं तो आपके पास अप्रेंटिसशिप इंडिया डॉट ओ आर जी पर आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप वालों के लिए यहाँ पर W W dot M H R D nets portal पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। और ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए आप IOCL की ऑफिशियल वेबसाइट से लिंक हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो डायरेक्ट लिंक है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर आप क्लिक करके अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करते टाइम आपका जो एन टी एस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नंबर होता है वो मांगा जाएगा, तो वहाँ पर आपको फिल कर देना है। अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो 10 सितंबर 2023 है, तो 10 सितंबर के पहले आपको इसमें अप्लाई कर देना है। अब यहाँ पर अगर बात करें कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका अप्लाई स्टार्ट होगा वो अप्लाई स्टार्ट हो चुका है 25 अगस्त से 10 सितंबर तक। इसके बाद जो भी कैंडिडेट इसमें सिलेक्ट होंगे ऑनलाइन टेस्ट के लिए आपको ईमेल एड्रेस पर आपके मेल आ जाएगा कि आप सिलेक्ट हैं, आपका जो ऑनलाइन टेस्ट होगा वो कहाँ पर होगा और कैसे होगा, सब कुछ आपको ईमेल के माध्यम से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। IOCL से अप्रेंटिसशिप करने का यही फ़ायदा होता है कि इसमें जब परमानेंट वैकेंसीज आती हैं तो वहाँ पर आपको आपका जो वन ईयर का अप्रेंटिसशिप होता है वो एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया जाता है और आप एक्सपीरियंस वाले वैकेंसीज में भी एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। जो एक्सपीरियंस वाली वैकेंसी होती है उसमें काफ़ी कम कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं, तो वहाँ पर सिलेक्ट होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने का लिंक और ये नोटिफिकेशन का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा। इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड से जॉब अपडेट पाने के लिए इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए।